Hello students, welcome back to our channel edugraber और आप सभी का स्वागत है एक और इम्पॉर्टेंट वीडियो जो ही है अबाउट आज का पेपर आपका UGC NET का पॉलिटिकल साइंस। तो उसका एनालिसिस आज हम करने वाले हैं कि किस तरीके के क्वेश्चन हैं, कहाँ से आए थे, जिन बच्चों का पेपर अच्छा नहीं गया है वो नेक्स्ट टाइम के लिए कैसे प्रिपेयर करें, या फिर जो भी आपका सिनेरियो रहा है कि पेपर कैसा आया था, क्या टॉपिक्स आए थे और ओवरऑल एवरेज बच्चों का क्या कहना है। क्योंकि जब आप पेपर देख कर के आते हो आपका ना पर्सनल तो पता होता है, लेकिन बाकी बच्चों का कैसा गया है, उनका पॉइंट ऑफ व्यू क्या है पेपर लिख देख करके, उससे हमें कहीं ना कहीं कट ऑफ का अंदाज़ा लग पाता है, है ना। तो आज हम करेंगे पेपर का एनालिसिस, तो लेट्स स्टार्ट। तो सबसे पहले मैं आपको टॉपिक वाइज बताने वाली हूँ कि क्या-क्या टॉपिक्स पेपर में आए थे, ताकि आप लोग जब बाद में भी इस वीडियो को देखो आगे प्रिपरेशन के लिए तो आपको हेल्प हो सके और आप इनका स्क्रीनशॉट ले सको, ठीक है। तो बात करें अगर क्वेश्चंस की, क्वेश्चंस कहाँ से आ रहे थे और उसके बाद हम पेपर का ओवरऑल एनालिसिस करके भी मैं आपको दिखाऊंगी कि पूरे यूनिट में से, हर यूनिट में से कितना कितना आपका पोर्शन जो है एग्जाम में पूछा गया था, ठीक है। सो करते हैं कि आईपीटी में आपसे पूछा गया था गांधी जी के सत्याग्रह के स्टेटमेंट्स, और जितना मेरी बच्चों से बात हुई है कि गांधी जी के सत्याग्रह से रिलेटेड वहाँ पे I guess एक से एक से ज़्यादा क्वेश्चन थे, I don't know कितने थे, लेकिन सत्याग्रह की आसपास का क्वेश्चंस कई थे वहाँ पे, हो सकते हैं कि एक से ज़्यादा हो, ठीक है। नेक्स्ट आपका था Public Administration. तो एक जो फीडबैक मुझे बच्चों का देखने को मिला है वो ये है कि Public Administration से इस बार काफ़ी क्वेश्चंस पूछे गए, यानी कि एनटीए ने अपने पुराने पैटर्न को यहाँ पे ब्रेक किया है। तो पिछले साल यानी कि जो इससे लास्ट टाइम का जो आपका पेपर था जून जुलाई वाला 2023 का ही, उसमें आपका पबेड से क्वेश्चंस इतने नहीं आए थे और Indian Polity वॉज डोमिनेटिंग और आईआर और Indian Polity वहाँ पे डोमिनेट कर रहे थे। लेकिन इस बार एनटीए ने अपने पेपर का जो पैटर्न है उसको ब्रेक किया है और बिल्कुल ही नए पैटर्न से क्वेश्चंस बनाए हैं। पैटर्न का मतलब ये है कि बिल्कुल भी फॉलो नहीं करी है कि एक पर्टिकुलर सब्जेक्ट को जो ऑलरेडी वो डालते जा रहे थे क्वेश्चंस और बच्चे उन्हीं को पढ़ करके जा रहे थे, तो यहाँ पे एकदम उल्टा होता दिखाई दिया है कि इस बार पबेड से काफ़ी क्वेश्चंस आए हैं। और कहाँ से आ रहे हैं? टेलर से क्वेश्चंस आए थे उनकी साइंटिफिक थ्योरी से, हेनरी फेयोल से क्वेश्चंस आए, वुड्रो विल्सन की किताब पूछी गई, एल्टन मेयो के जो स्टडी था उससे पूछा गया और फ्रेडरिक से भी क्वेश्चंस पूछे गए। और मैच द फॉलोइंग भी काफ़ी इस बार बच्चे को देखने को मिले हैं। एस्टिमेट कमेटी से यहाँ पे थोड़ा सा डीप क्वेश्चन पूछा था, हालांकि एनटीए जो है कमिटीज़ के बारे में ज़्यादा पूछता नहीं है, जो आपकी स्टैंडिंग कमिटीज़ हैं और ये सारी कमिटीज़ हैं उनके बारे में। तो इस बार एस्टिमेट कमेटी से स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस को पूछा गया। उसके बाद सत्यशोधक समाज का फाउंडर कौन है वो पूछा गया, जो कि है ज्योतिबा फूले। उसके बाद आपका एक नेवल एक्सरसाइज कोई पूछी गई थी रिसेंट की एक पर्टिकुलर एरिया की, बच्चों को एरिया का नाम याद नहीं था तो मैंने नाम यहाँ उसके बाद जो आपका पैसेज आए थे, पैसेज काफ़ी आसान थे, दो पैसेज आपके पेपर टू में थे और एक पैसेज आपका पेपर वन में था। पेपर वन के लिए मैं अलग से वीडियो बनाने वाली हूँ, तो इसमें हम केवल पॉलिटिकल साइंस की बात करेंगे। तो पॉलिटिकल साइंस में एक आया था आपका जी ट्वेंटी से और एक आपका शायद से चार्टर, सिटीजन चार्टर या सिटीजनशिप, इसके रिलेटेड समथिंग कुछ था, ठीक है। तो ये मैंने लिखा है सिटीजन चार्टर, और फर्स्ट टाइम कहाँ पे लाया गया था, यूके में, कौन से ईयर में, तो वो ईयर पूछा था। और इस बार आपकी डेट्स काफ़ी पूछी गई, चाहे वो किताबों की थी या फाउंडेशन की थी, किसी चीज़ को इस्टेब्लिश करने की थी, तो इन सब की डेट्स काफ़ी पूछी गई। जबकि डेट्स पिछले कुछ टाइम में एनटी इतनी नहीं पूछ रहा था और कंसेप्ट्स पे ज़्यादा फोकस कर रहा था। तो इस बार फैक्चुअल इन्फॉर्मेशन काफ़ी आई, किताबों के बारे में काफ़ी पूछा। राम मनोहर लोहिया के स्टेटमेंट्स बेस्ड क्वेश्चंस आए थे, जिसमें कि सेवन रेवोल्यूशन, उनकी बुक, पार्टीलेस डेमोक्रेसी, इस तरह की कुछ स्टेटमेंट्स थी। उसके बाद जॉन रॉल्स के जस्टिस थ्योरी से क्वेश्चंस आए थे, ये भी कुछ स्टेटमेंट बेस्ड टाइप ही थे। उसके बाद नेक्स्ट अगर हम बात करें तो साइंटिफिक थ्योरी, बच्चों ने कहा कि कई जगह हमें देखने को मिला, कई बार ऑप्शंस में हमें देखने को मिला, कई बार एक स्पेसिफिक क्वेश्चन पूरा टेलर के ऊपर था, तो टेलर काफ़ी इंपॉर्टेंट रहे इस बार। मतलब overall public administration was very huge, मतलब was playing a very crucial part in the examination today, ठीक है। उसके बाद फेमिनिस्ट थिंकर्स पूछे गए थे, आईआर के बताना था कि कौन नहीं है, और इंडियन कमेंटर्स की कुछ कमेंट्रीज पूछी गई थी, जो कि मैं हमेशा बताती रही हूँ कि इंडियन पॉलिटिकल प्रोसेस में कुछ बहुत ज़्यादा आपको नहीं पढ़ना है, बहुत जनरल सी चीज़ें पढ़ के जाइए, उसी में से आ जाएगा। और इस बार फेडरलिज्म से रिलेटेड किसने कोऑपरेटिव फेडरलिज्म कहा, किसने क्वासाई कहा, ये सारे स्टेटमेंट्स को पूछा गया था मैच द फॉलोइंग में। और ये कुछ थिंकर्स थे, सबके नाम तो बच्चे नहीं बता पाए, but Morris Jones, Atul Kohli, Granville Austin, इस तरह के कुछ फेडरलिज्म पे स्टेटमेंट्स दी थी। उसके बाद बुक्स को पूछा गया पॉलिटिकल प्रोसेस से रिलेटेड, वो भी मैच द फॉलोइंग के अंदर ही थी। और डेमोक्रेसी पे स्टेटमेंट्स पूछी गई थी Political Theory से। Political Theory से बच्चों का कहना है कि इस बार बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस देखने को उन्हें नहीं मिले हैं। अभिनव भारत का और कुछ और ऑर्गेनाइजेशंस का इस्टेब्लिशमेंट पूछा गया था और उनको क्रोनोलॉजी के अकॉर्डिंगली लगाना था, जैसे कि अभिनव भारत, रामाकृष्ण मिशन और आपका एक और बताया था बच्चों ने, मतलब तीन चार थे अभिनव भारत, एक गांधी जी का आश, आश्रम था उससे रिलेटेड था, तो मतलब ये तीन चार ऑर्गेनाइजेशंस थी जिनको क्रोनोलॉजी में लगाना था। उसके बाद ताजिकिस्तान का रेजीम पूछा गया था कि वहाँ पे कौन सी गवर्नमेंट है, डेमोक्रेटिक है या मोनार्की है, इस तरीके से पूछा गया था। मैरी पार्कर फॉलेट से कंस्ट्रक्टिव कन्फ्लिक्ट का आइडिया पूछा गया था किसने दिया है। फ्यूज प्रिज्मेटिक सोसाइटी से कुछ स्टेटमेंट्स दी गई थी रिलेटेड।
कोटेशन पूछी गई थी आईपीटी से, एग्जैक्ट कोटेशन तो मुझे नहीं पता क्या पूछी थी, बट बच्चों ने बताया कि कोटेशन पूछी थी, ठीक है। उसके बाद अगर हम इसका ओवरऑल एनालिसिस देखें कि इस बार हमारे ओवरऑल सिलेबस से क्या पूछा गया है, तो ये मैंने एक अपना एनालिसिस तैयार किया है। आई होप इसमें आपको चीज़ें समझ में आ रही होंगी कलर वाइज कि कौन सी चीज़ इस पर ज़्यादा इंपॉर्टेंट रही है। तो इस बार आईपीटी और पबएड ये दो सेशन कुछ ऐसे थे जो बहुत ही ज़्यादा डोमिनेंट रोल प्ले कर रहे थे आज के एग्जामिनेशन में, और कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत सीपीए भी था। आईआर से कुछ क्वेश्चंस थे, पॉलिटी से काफ़ी कम क्वेश्चन थे, जबकि पिछली बारी का जो पेपर था उसमें पॉलिटी से काफ़ी क्वेश्चंस थे। फॉरेन पॉलिसी से थोड़े बहुत क्वेश्चंस थे, और कहीं ना कहीं अगर आप, अगर आप पैसेज को फॉरेन पॉलिसी में गिन लें तो आप ज़रूर गिन सकते हैं, क्योंकि जी ट्वेंटी अभी रिसेंटली हुआ था, आईआर और फॉरेन पॉलिसी दोनों में आ जाता है। उसके बाद पॉलिटिकल प्रोसेस से मैंने आपको बता ही दिया है कि कुछ बुक्स पूछी गई और कुछ स्टेटमेंट्स के बारे में पूछा गया। गवर्नेंस से मैंने आपको बताया चार्टर पूछा गया, और शायद जन सुनवाई के रिलेटेड भी एक और क्वेश्चन था जो मैंने अभी यहाँ पीपीटी में नहीं डाला है। Political Theory में कुछ स्टेटमेंट्स पूछी गई थी, और डब्ल्यूपीटी से लाइक बहुत ही कम पार्ट था। मुझे अभी तक कोई क्वेश्चन बच्चों ने बताया नहीं है डब्ल्यूपीटी का। अगर किसी को याद हो तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर बता सकते हो कि आपको इनके सिवा ये जो टॉपिक्स मैंने आपको ऑलरेडी बता दिए हैं, इनके सिवा अगर आपको कोई और टॉपिक्स भी पता हैं या आपको याद आ रहे हैं तो आप कमेंट सेक्शन में ज़रूर लिख सकते हो, ताकि हमारे सभी व्यूअर्स की जो आगे भी इस वीडियो को देखेंगे उनकी मदद हो जाए। तो अब बात करते हैं पेपर का ओवरऑल एनालिसिस कि ओवरऑल आपका पेपर कैसा था। तो बच्चे बता रहे हैं कि पेपर इजी टू मॉडरेट था। तो सबसे पहले तो बहुत बहुत बधाइयाँ आप सभी को उसी के लिए, क्योंकि पिछली बारी का जो ने काफ़ी डिप्रेशन दिया बच्चों को, ठीक है। तो इस बार जो है काफ़ी कम क्वेश्चन देखने को मिले हमें डब्ल्यूपीटी और पॉलिटी से, जो कि पिछली बार काफ़ी थे, और इस बार हमें आईपीटी, पबएड इनसे ज़्यादा क्वेश्चन देखने को मिले हैं। और क्वेश्चंस का जो पैटर्न रहा है वो है मैच द फॉलोइंग काफ़ी आया है, रीजनिंग काफ़ी आया है, और साथ ही साथ स्टेटमेंट बेस्ड स्टेटमेंट बेस्ड क्वेश्चंस काफ़ी ज़्यादा यहाँ पे हमें देखने को मिले हैं। क्रोनोलॉजी काफ़ी बार पूछी गई, स्टेटमेंट्स के बारे में पूछा गया, कुछ इवेंट्स के बारे में पूछा गया था। तो ये मैंने आपको बता ही दिया कि स्टेटमेंट्स रिलेटेड क्वेश्चंस आए थे। बुक्स काफ़ी पूछी गई, मतलब कि बुक्स से रिलेटेड आपके ईयर्स भी आपको पता होने चाहिए, इवन थिंकर्स भी पता होने चाहिए, ठीक है। थिंकर्स की आइडियोलॉजी क्या है और वो कौन सी Public Administration की थ्योरी से बिलोंग करते हैं उसके बारे में पता होना चाहिए। ये कुछ बच्चों ने बताया था जो शायद मैं पीपीटी में डालना भूल गई हूँ, बट वर्बल कॉन्वर्सेशन थी तो मुझे आ रहा है। और ऑप्शंस बच्चों ने कहा कि बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं थे एलिमिनेट करने, आ, कुछ एक, एक आधे क्वेश्चंस बीच में ऐसे आए थे, दो तीन क्वेश्चंस जो कि बहुत ही ज़्यादा अर्बिट थे, बट ठीक है, पेपर में कुछ क्वेश्चंस अर्बिट होने भी चाहिए, बहुत ज़्यादा आसान भी पेपर नहीं होना चाहिए बिकॉज ऑफ कोर्स ये नेट का पेपर है और इतने सारे बच्चे देंगे तो सबके बीच में से कंपटीशन को देखना और उसमें से परसेंटाइल निकालना, सेलेक्ट करना is a very different thing and difficult thing as well. और तो कुछ क्वेश्चंस का होना अर्बिट बनता भी है, उससे आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है क्योंकि वो सभी के लिए थे, ठीक है। तो पेपर वन का एनालिसिस मैं बहुत जल्द अभी थोड़ी देर में अपलोड कर दूंगी, तो आई होप आपको मेरा ये ओवरऑल एनालिसिस पेपर टू का पसंद आया होगा कि किस तरह के क्वेश्चंस आए हैं और ओवरऑल बच्चों का एवरेज क्या कहना है। बात करें अगर हम एक परसेंटेज की, परसेंटेज की तो इस बार आपका जो कट ऑफ होगा वो मुझे लगता है कि हाई रहने वाला है, क्योंकि पिछले बार के पेपर से पर काफ़ी अच्छा है ऐसा बच्चों का कहना है। तो कट ऑफ आपका हाई जाएगा, इसका मतलब कंपटीशन जो है वो आपका हाई हो चुका है और कंपटीशन हाई हो चुका है, पेपर इजी आया था, इसका मतलब ये बिल्कुल भी नहीं है कि नेक्स्ट जो पेपर आएगा वो आपका इजी आएगा। तो आपको ऐसा सोच के बिल्कुल भी नहीं चलना, क्योंकि हर बार पेपर एक अलग इंसान बनाता है, एक अलग टीचर बनाता है या प्रोफेसर बनाता है, जो भी आप उनको कहना चाहते हो, एग्जामिनर बनाता है, तो हमेशा उनका माइंडसेट अलग होगा, मतलब सब चीज़ें अलग होगी ना, एक अलग इंडिविजुअल हैं वो लोग। तो बिल्कुल भी इस बात को आपको लेके नहीं चलना है कि नेक्स्ट अटेम्प्ट आसान आएगा तो बहुत ईजी वे में आपको पढ़ाई नहीं करनी है। अगर आप नेक्स्ट अटेम्प्ट के लिए अभी से प्रिपेयर कर रहे हो या किसी अदर एग्जामिनेशन के लिए, तो आपको बहुत सीरियसली होकर के प्रिपेयर करना है, ठीक है। तो आई होप आपको वीडियो पसंद आई हो, और अगर आपको कुछ और टॉपिक्स जो मैंने पीपीटी में नहीं लिखे हैं और अगर आपको याद हैं तो आप कमेंट में लिख करके बता सकते हो, और ज़रूर बताइएगा कि आप कैसे लगा, कि कहाँ से कै, कैसे क्वेश्चंस आए थे, तो प्लीज़ ज़रूर बताना, ठीक है। And thanks for watching and subscribe for more. और पेपर वन का वीडियो भी बहुत जल्द आने वाला है।